देखिए दोस्तों, अगर हम बात करें कि अब की बार reet Mains EXAM 2023 में English की Cut off क्या रहेगी, तो मेरा मानना है कि अब की बार Cut off अप्रत्याशित रहेगी, लेकिन फिर भी अनुमान के आधार पर और अभ्यर्थियों के द्वारा बताए जा रहे नंबरों और पोल सर्वे के आधार पर अनुमानित Cut off बताई जा रही है, जो सही भी हो सकती है या चार पाँच नंबर ऊपर नीचे भी रह सकती है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि अगर फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड का रिजल्ट रीट के रिजल्ट से पहले आता है तो मेरिट में काफ़ी गिरावट देखने को मिलेगी। हम कह सकते हैं कि अब की बार अप्रत्याशित Cut off जारी होगी और मेरिट में काफ़ी गिरावट आपको सेकंड लिस्ट में देखने को मिलेगी, क्योंकि फर्स्ट लिस्ट में सभी अच्छे रैंक वाले कैंडिडेट को शामिल किया जाएगा, भले ही उनका फर्स्ट ग्रेड या सेकंड ग्रेड में सिलेक्शन हो गया हो। उसके बाद में अगर ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या जॉइनिंग थर्ड ग्रेड की पोस्ट पर नहीं करवाते हैं तो इनके रिक्त पदों पर फिर से लिस्ट जारी कर नए अभ्यर्थियों को मेरिट में शामिल किया जाएगा। चलिए देखते हैं फर्स्ट लिस्ट और सेकंड लिस्ट में लगभग अनुमानित Cut off क्या रह सकती है। ये सिर्फ एक अनुमान है, फाइनल Cut off इससे दो चार नंबर ऊपर नीचे हो सकती है। देखिए सबसे पहले हम देखते हैं जनरल कैटेगरी में, तो English के अंदर हम देखते हैं कि जनरल कैटेगरी की जो Cut off का आंकड़ा है वो लगभग एक सौ छियासी नंबर से लेकर एक सौ नब्बे नंबर के बीच में रहने की संभावना बनती है और जिन अभ्यर्थियों के एक सौ नब्बे से ऊपर अंक बन रहे हैं वो अपने आप को सेफ जोन में मान सकते हैं। और बात करें हम सेकंड लिस्ट की कि अगर फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड का रिजल्ट रीट के रिजल्ट से पहले आता है और उनको ज्वाइनिंग दी जाती है तो सेकंड लिस्ट अवश्य जारी होगी और सेकंड लिस्ट की जो Cut off का आंकड़ा होगा वो एक सौ इक्यासी से लेकर एक सौ पिचासी अंकों के बीच में रह सकता है, रहने की संभावना है। ठीक है, बात करते हैं बात करते हैं हम ओबीसी कैटेगरी में। तो ओबीसी कैटेगरी में आपको बता दूं कि Cut off की जो आंकड़े हैं वो एक सौ इक्यासी से लेकर एक सौ पिचासी के बीच में रहने की संभावना बनती है और जिन अभ्यर्थियों के एक सौ पिचासी से ऊपर अंक बन रहे हैं वो अपने आप को सेफ जोन में मान सकते हैं। अगर बात की जाए फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड के रिजल्ट की, तो अगर रीट के रिजल्ट से पहले आता है और ज्वाइनिंग मिलती है उनको तो सेकंड लिस्ट में भी काफ़ी गिरावट आपको देखने को मिलेगी और सेकंड लिस्ट में जो Cut off का आंकड़ा रहेगा वो एक सौ छिहत्तर से लेकर एक सौ अस्सी के बीच में रहेगा। ठीक है, ये बात याद रखनी है। बात करता हूँ नेक्स्ट अगली कैटेगरी में ई डब्ल्यू एस की। तो ई डब्ल्यू एस में जो Cut off का आंकड़ा है वो एक सौ छिहत्तर से लेकर एक सौ अस्सी अंकों नंबर के बीच में रहने की संभावना बन रही है कि Cut off इनके बीच में ही रहेगी और जिन अभ्यर्थियों के एक सौ अस्सी से ऊपर अंक बन रहे हैं वो अपने आप को सेफ जोन में मान सकते हैं। बात की जाए सेकंड लिस्ट की, अगर सेकंड लिस्ट जारी होती है तो Cut off क्या रहेगी, तो Cut off का आंकड़ा रहेगा एक सौ इकहत्तर से लेकर एक सौ पचहत्तर नंबर के बीच में। अगर फर्स्ट ग्रेड या सेकंड ग्रेड का रिजल्ट रीट के रिजल्ट से पहले आता है और उन रीट की ज्वाइनिंग से पहले उनको ज्वाइनिंग दी जाती है तो ठीक है, ये बात याद रखनी है। बात करते हैं नेक्स्ट अगली कैटेगरी में एमबीसी कैटेगरी की। तो एमबीसी कैटेगरी में जो Cut off का आंकड़ा है वो एक सौ इकहत्तर से एक सौ पचहत्तर के बीच में रहेगा और जिन अभ्यर्थियों के एक सौ पचहत्तर से ऊपर अंक बन रहे हैं वो अपने आप को सेफ जोन में मान सकते हैं English के अंदर।
अगर बात की जाए सेकंड लिस्ट में Cut off क्या रहेगी, तो सेकंड लिस्ट में जो Cut off रहेगी वो एक सौ छियासठ अंक से लेकर 170 अंक के बीच में रहेगी, अगर फर्स्ट ग्रेड या सेकंड ग्रेड का रिजल्ट रीट के रिजल्ट से पहले जारी होता है और उनको ज्वाइनिंग दी जाती है तो। ठीक है, बात करते हैं नेक्स्ट अगली कैटेगरी की, एससी कैटेगरी की। तो एससी कैटेगरी की जो Cut off का आंकड़ा है वो एक सौ छियासठ से लेकर 170 के बीच में रहने की संभावना बनती है और जिन अभ्यर्थियों को 170 से ऊपर अंक बन रहे हैं वो अपने आप को सेफ जोन में मान सकते हैं। बात की जाए सेकंड लिस्ट की, तो सेकंड लिस्ट में जो Cut off का आंकड़ा रहेगा वो एक सौ इकसठ से लेकर एक सौ पैंसठ अंकों के बीच में रहेगा, अगर फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड के की ज्वाइनिंग रीट की ज्वाइनिंग से पहले हो जाती है तो। बात की जाए एसटी कैटेगरी की, तो एसटी कैटेगरी में जो Cut off का आंकड़ा है वो एक सौ इकसठ से लेकर एक सौ पैंसठ रहने की संभावना बनती है English में, और जिन अभ्यर्थियों के एक सौ पैंसठ से ऊपर अंक बन रहे हैं एसटी कैटेगरी में वो अपने आप को सेफ जोन में मान सकते हैं English से। बात की जाए सेकंड लिस्ट की, तो सेकंड लिस्ट में जो अंकों का आंकड़ा रहेगा वो एक सौ छप्पन से लेकर एक सौ साठ के बीच में रहने की संभावना बनती है अगर सेकंड लिस्ट जारी होती है। कब? फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड के रिजल्ट अगर रीट के रिजल्ट से पहले जारी हो तो। ठीक है, ये बात याद रखनी है। ये थी हमारी English से संबंधित Cut off. अगर बात की जाए फीमेल की कि फीमेल की Cut off क्या रहेगी, तो फीमेल की Cut off मेल की Cut off से एक दो नंबर नीचे रह सकती है, और अगर मैं ज़्यादा से ज़्यादा कहूँ तो एक दो नंबर भी नहीं रहे तो कुछ पॉइंटों में कम रहेगी, मतलब सेम तो नहीं रह सकती, कुछ ना कुछ पॉइंटों में कम रहेगी मेल की Cut off से। ठीक है, ये थी आज की हमारी English की Cut off. Cut off पसंद आई हो तो लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।